Hi friends, welcome back to our channel. So पिछले वीडियो में मैंने साड़ी से आपको गाउन की cutting बताई थी, तो आज का हमारा पार्ट Stitching का रहेगा। यहाँ पर मैंने एक साड़ी ली हुई है, फाइव मीटर की साड़ी ली हुई है, इसमें से ब्लाउज निकाल दिया था एंड ये लाइनिंग मैंने फोर मीटर लिया है, हमने इसको कट कर लिया था। अब हम इसमें इस पार्ट में Stitching करने वाले हैं, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो आप उसे ज़रूर वॉच कर लेना, तो आपको इजीली समझ आ जाएगा कि हमने क्या कट किया था। गाउन हमने बलून स्लीव्स वाली गाउन बनाई है ऑर्गेन्जा साड़ी से, एंड then हमने पहले लाइनिंग फैब्रिक को कट किया, उसके अकॉर्डिंग हमने हमारा मेन फैब्रिक कट करके इस टाइप से अम्ब्रेला में कट किया है। नीचे का पोर्शन और ऊपर का पोर्शन जो हमारा है वो मैंने सिंपली कट किया है एंड स्लीव्स हमने बलून वाली रखी है। सो यहाँ जो हमारा नीचे का फ्लेयर था, यहाँ पर जो साड़ी की लेस आपने देखी है उस वो ही मैंने साड़ी की लेस कट करके नीचे की साइड लगा ली है। अगर आप चाहे तो फ्लेयर में पिको भी कर सकते हैं या फिर वन फोल्ड करके अगेन फोल्ड कर सकते हैं फैब्रिक को। तो मैंने यहाँ पर लेस लगा ली, तो आप देख सकते हैं वो टर्न हो रही है, तो उससे काफ़ी लुक प्रेटी लग रहा है। सो ये इस टाइप से मैंने लेस लगा ली है और अंदर का जो हमारा मेन फैब्रिक था उस पर तो हमने लेस लगा ली, जो अंदर का फैब्रिक था उससे मैंने सिंपली वन फोल्ड किया एंड अगेन फोल्ड कर दिया, उससे हमारे धागे नहीं निकलेंगे कपड़े के, इसलिए हमने डबल फोल्ड किया है फैब्रिक को, ठीक है। और यहाँ पर मैंने ऊपर की साइड अस्तर को लाइनिंग फैब्रिक को मेन फैब्रिक से ऊपर से भी अटैच कर लिया है और जो एक साइड ओपन था उसे भी हमने स्टिच कर लिया है, ठीक है। सो इस टाइप से हमने फैब्रिक को स्टिच कर लिया है एंड then यहाँ से अब हम हमारा ऊपर का पोर्शन रेडी कर लेंगे, ठीक है। तो ऊपर का पोर्शन में हमने जो नेक कट किया था उसे सिंपली अंदर की साइड सीधा साइड रख के ऊपर की साइड से स्टिच कर देंगे लाइनिंग फैब्रिक को मेन फैब्रिक से, ठीक है। और इसे सीधी साइड से पलट लेना है, ठीक है। सो ये दोनों पार्ट में कर लेना है, फ्रंट और बैक पार्ट में इस टाइप से। और मैंने ये यहाँ पर लेस लगा दी है क्योंकि ये लेस हमारी नीचे की साइड भी है तो मैंने नेक में भी लगा दी है। सो इससे लुक काफ़ी प्रिटी आएगा हमारे नेक का। और ये लेस हमें दोनों साइड लगा लेनी है, फ्रंट में भी और बैक में भी, ठीक है। एंड then यहाँ पर मैंने हमारा ऊपर का पोर्शन भी रेडी कर लिया है, ठीक है। अब हमारी स्लीव्स जो हमने कट की थी उसे रेडी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम स्लीव्स को इसमें टक कर देंगे, ठीक है। तो जो हमारी स्लीव्स है इसमें हम छोटी छोटी सी प्लेट्स लगाकर इसमें अटैच कर देंगे। स्लीव्स में हम नीचे की साइड इलास्टिक लगाएंगे, ऊपर की साइड हमें इसे डायरेक्टली टक कर देना है, ठीक है। सो जो हमने स्लीव्स कट की थी इसमें हमने सेंटर में कट लगाया था, तो वो यहाँ पर जो हमारा शोल्डर का Stitching है वहां से उस कट को आगे की साइड प्लेट्स देते हुए सिल लेना और पीछे की साइड तो इससे बराबरी से प्लेट्स लग जाएगी, ठीक है। आगे और पीछे ज़्यादा कम नहीं होगी और बराबरी से लगेगी, ठीक है। और ऐसे ही हमें दोनों स्लीव्स में लगा लेना है। उसके बाद हमें हमारा बेल्ट रेडी कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पर इसे स्टिच कर देना है ऊपर वाले पोर्शन को नीचे वाले अम्ब्रेला फ्लेयर से अटैच कर लेना है, ठीक है। तो जो हमारा ऊपर वाला पोर्शन है इसे अटैच कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम स्लीव्स में मैंने वन इंचेस फोल्ड किया है, ठीक है, क्योंकि हमारा इलास्टिक वन इंचेस का है। अगर आप डोरी वाला इलास्टिक डालते हैं तो आप आधा इंच कपड़े को फोल्ड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने जो बचा हुआ फैब्रिक था उससे हम बेल्ट बनाने वाले हैं और बेल्ट बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ऑर्गेन्जा फैब्रिक के लिए हूँ, प्लेन फैब्रिक, ठीक है। इसमें हम लाइनिंग नहीं डाल रहे हैं और दोनों साइड लेस लगा लेंगे। इसमें ऑलरेडी एक साइड लेस लगी हुई है एंड देन दूसरी साइड भी लेस लगा के इससे चारों साइड लेस लगा देंगे, ठीक है। और इसे हम रेडी कर लेंगे। ये हमारा बेल्ट हो जाएगा, ठीक है, और इससे लुक और भी प्रिटी आएगा, ठीक है, ड्रेस का। तो यहाँ पर इसे चारों साइड लेस लगा के डेकोर कर लेना है और इसमें पीछे की साइड हम यहाँ पर डोरी रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस इलास्टिक को इंसर्ट कर लेंगे ये हमारी स्लीव्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये इलास्टिक हमें हमारी कलाई के अकॉर्डिंग लेना है, ठीक है। और यहाँ पर वन इंचेस का इलास्टिक लिया है तो वन इंचेस की मैंने Stitching दी है, ठीक है। जितना आप इलास्टिक ले उतनी आप Stitching दे, ठीक है, उतनी चौड़ाई ले। और ये कलाई के अकॉर्डिंग लेना है, ठीक है। हमने फ्लेयर ज़्यादा रखा है तो ये मैंने इलास्टिक कलाई के अकॉर्डिंग रखा है, ठीक है। अब इसे सेफ्टी पिन की आ, मदद से अंदर की साइड स्टिच कर लेना है, ठीक है। अंदर की साइड इसे पहले डाल देना है और उसके बाद इसमें Stitching लगा देनी है, ठीक है। सेफ्टी पिन से हम इसमें इलास्टिक को इंसर्ट करेंगे तो ये इलास्टिक टेढ़ा मेढ़ा नहीं होगा। अगर आप सिलाई ज़्यादा या कम लगाते हैं तो वो अंदर जाके इलास्टिक पलट जाएगा, तो ध्यान रहे जितना आप इलास्टिक ले रहे हो उतनी आपको सिलाई लेना है, ठीक है। ये बराबरी से उतनी मैंने सिलाई ली है तो इलास्टिक इजीली स्ट्रेट रहेगा, ठीक है। अब इसे ऑल ओवर को इंसर्ट कर लेना है, ठीक है, अंदर की साइड, और इसे ही हमें दोनों स्लीव्स में कर लेना है, ठीक है। सो यहाँ पर हम प्लीट्स नहीं दे रहे हो, इलास्टिक लगा रहे हैं। अगर आप इलास्टिक छोटा वाला लेते हैं आधा इंच का तो आप इसमें आधा इंच ही सिलाई लगाइए, ठीक है। तो यहाँ पर ऑल ओवर को मैंने इंसर्ट कर लिया है। अब यहाँ पर हमें इसमें फिटिंग दे देनी है। स्लीव्स में हमें बराबर ही फिटिंग नहीं लगानी है, हमें बिल्कुल किनारी पर आधा इंच छोड़ते हुए सिलाई लगा लेनी है, ठीक है। और यहाँ पर इन दोनों पहले इलास्टिक की जो दोनों साइड है उन्हें स्टिच कर लेना है, ठीक है। जो हमारी स्लीव्स के दोनों साइड है उन्हें यहाँ पर स्टिच कर लेंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा देंगे, ठीक है। अब आप देख सकते हैं मैंने सिलाई लगा दी और ये हमारे इलास्टिक से स्लीव्स का लुक कितना प्रिटी आ रहा है। सो यहाँ पर ये हमारी बलून स्लीव्स बनकर रेडी हो गई है। अब ऐसे ही हमें दूसरी स्लीव्स भी लगा लेनी है। सो यहाँ पर ऐसे ही हमें दूसरी स्लीव्स भी रेडी कर लेनी है, ठीक है, इलास्टिक लगा के, ठीक है। और दोनों स्लीव्स में हम इलास्टिक इंसर्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो हमारा ऊपर का पोर्शन है इसे नीचे वाले पोर्शन से अम्ब्रेला से टक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर स्टिच कर देना है और स्टिच करने के पहले यहाँ पर अम्ब्रेला में जो हमारा है इसे लाइनिंग और मेन फैब्रिक को दोनों को स्टिच कर लेना ताकि वह इधर उधर ना खसके, ठीक है।
सो यहाँ पर इसे अटैच कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद ये हमारे बेल्ट में हम डोरी लगा देंगे, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर इसे स्टिच कर दिया है, ठीक है। चोली पोर्शन को अम्ब्रेला पोर्शन से टक कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर हमने ऊपर की साइड फिटिंग दे दी है। अब जो ये हमारा एक साइड ओपन है यहाँ पर, इसमें भी हमें फिटिंग लगा देनी है, ठीक है, यहाँ से। और पहले हमें अस्तर में स्टिच करना है, उसके बाद हमें हमारे मेन फैब्रिक में स्टिच करना है, ठीक है। और यहाँ पर जो हमने दो दो इंचेस एक्स्ट्रा लिया था उसे दो दो इंचेस एक्स्ट्रा में फिटिंग दे देना है। और ऑल ओवर हमारी ड्रेस रेडी हो गई है फ्रेंड्स। यहाँ पर बैक साइड में मैंने डोरी लगाई है, ठीक है, और उसमें टजल्स लगाई है इस टाइप से, ठीक है। आप कोई से भी टजल्स बना के लगा सकते हैं। इस पर मैंने सिंपली तीन तीन फैब्रिक की टजल बनाई और यहाँ पर मैंने दो दो टजल्स बनाई है बेल्ट में लगाने के लिए, ठीक है। और ये हमारा बेल्ट बन के रेडी हो गया है। सो ये हमारी फ्रॉक, अम्ब्रेला फ्रॉक है जो रेडी हो गई। और इसे आप लेगिंग्स के साथ, प्लाजो के साथ, किसी के साथ भी पेयर करेंगे तो बहुत ही ब्यूटीफुल सा लुक आएगा। और ये बेस्ट साड़ी का यूज़ रहेगा। अगर आपके पास कोई भी ऑर्गेन्जा या किसी भी टाइप की साड़ी होती है तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय एंड टेक केयर। और आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट में मुझे ज़रूर बताना। और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और ये इसका वियर करने के बाद ऐसा लुक आएगा। सो आप देख सकते हैं कितना प्रिटी लुक आ रहा है। सो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।